Hello everyone and अस्सलाम वालेकुम this is Naqeeb Ahmed cricket and fitness coach तो बहुत ही ज़्यादा बच्चे, बहुत ही ज़्यादा लड़के, चाहे वो किसी भी कंट्री से हो, अक्सर मुझे मैसेज करते हैं कि क्रिकेट ट्रायल में सेलेक्ट होने के लिए, क्रिकेट में आगे जाने के लिए bowling speed, बॉलिंग पेस कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे आज मैं आप लोगों का जो कंफ्यूजन है मेरे फ्रेंड्स, वो मैं क्लियर करूँगा, वो मैं दूर करूँगा। सबसे पहले बात करेंगे मेरे फ्रेंड्स under 13 लेवल पे, चारों लेवल के ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले आते हैं मेरे फ्रेंड्स under 13 लेवल पे। under 13 में bowling speed इतना मैटर नहीं करता, क्योंकि आप लोगों की एज होती है 11 से 12 साल। उस लेवल पे आप लोगों की स्पीड मैक्सिमम 120, 122, 119 तक नहीं होता, क्योंकि आप लोगों की मसल डेवलप नहीं होते, आप लोगों की बॉडी में वो पावर नहीं होता, आप लोगों को workout, exercises, diet, muscle memory, इन सारी चीज़ों को बनाने का इतना मौका नहीं मिला क्योंकि आप लोग अभी छोटे हो। तो वहाँ पे आप लोगों की bowling speed, बॉलिंग पेस नहीं देखी जाती। वहाँ पे आप लोगों की एक्शन को देखते हैं सेलेक्टर, आप लोगों की लाइन लेंथ को देखते हैं, आप लोगों की जो मैकेनिक्स है, बायो मैकेनिक्स है, उनको वो देखते हैं। इन सारी चीज़ों की बिना पे आप लोगों की under 13 में सिलेक्शन होती है। अब आते हैं under 16 की तरफ। under 16 में भी सेम चीज़ है मेरे फ्रेंड्स, 15-20% वो bowling speed को देखते हैं, लेकिन बाकी वहाँ पे भी क्या है मेरे फ्रेंड्स कि आप लोग 16 साल के हो, मैक्सिमम वहाँ पे स्पीड 125, 124, 124, 126 से ज़्यादा नहीं होता। तो वहाँ पे भी आप लोगों की bowling speed इतनी मैटर नहीं करती। वहाँ पे भी आप लोगों की एक्शन, आप लोगों की रन अप, आप लोगों की जंप जो की अट्रैक्टर्स है बॉलिंग की, आप लोगों की लाइन लेंथ, आप लोगों की एक्यूरेसी, सारी चीज़ों को सेलेक्टर देखते हैं और उसके बिना पे आप लोगों की सिलेक्शन होती है। अब आते हैं मेरे फ्रेंड्स under 19 लेवल पे। यहाँ पे अब बॉलिंग जो स्पीड है यहाँ पे 50% वो काउंट करती है, लेकिन यहाँ पे वो देखते हैं नेचुरल bowling speed को, क्योंकि 19 लेवल पे भी आप लोगों को वर्कआउट का, उसी तरीके से डाइट का और सारी चीज़ों का आप लोगों को उतना टाइम नहीं मिला अभी तक। तो आप लोगों की जो नेचुरल स्पीड है, यानी आप लोगों ने देखा होगा कि बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं कि जो नेचुरल बहुत ही ज़्यादा तेज़ होते हैं और बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं सीनियर इंटर डिस्ट्रिक्ट सीनियर लेवल पे या 19 लेवल पे कि वो अपने आप को बनाते हैं, मतलब अपनी मसल मेमोरी, अपने मसल वगैरह, डाइट, ट्रेनिंग, ड्रिल्स वगैरह के थ्रू अपनी स्पीड बनाते हैं वो लोग। तो नो 19 लेवल पे भी आप लोगों को उतना टाइम नहीं मिलता कि आप लोग अपने आप को बनाएं। यहाँ पे आप लोगों का काम आएगा नेचुरल स्पीड, लेकिन नेचुरल स्पीड भी 19 लेवल पे 127, 128 और 130 तक काफ़ी होता है, क्योंकि सेलेक्टर ये समझते हैं कि एक तो इस लड़के को इतना टाइम नहीं मिला, दूसरा जो नॉर्मल चीज़ें हैं, लाइन लेंथ, एक्यूरेसी, वेरिएशन यहाँ पे देखे जाते हैं। इसके अलावा मेरे फ्रेंड्स आप लोगों की एक्शन, बॉलिंग, रन अप, किया ट्रैक्टर सारी चीज़ें देखते हैं और 50 परसेंट आप लोगों की स्पीड, लेकिन नेचुरल स्पीड। लेकिन यहाँ पे भी 19 लेवल पे भी सेलेक्टर्स को ये लगता है कि अभी बच्चे के पास काफ़ी टाइम है आगे इम्प्रूव करने का, वर्कआउट करने का, ट्रेनिंग करने का, डाइट वगैरह सारी चीज़ें, मतलब ये बच्चा इम्प्रूव कर सकता है। अगर वो अभी 128, 130 पे है तो 140, 138 तक आ सकता है। तो यहाँ पे भी आप लोगों की स्पीड मैटर करेगी 50 परसेंट। लेकिन अभी आते हैं मेरे फ्रेंड्स senior trails की तरफ। senior trails में अभी यहाँ पे आप लोगों की मैटर करेगी bowling speed 70 परसेंट। उसकी रीज़न क्या है मेरे फ्रेंड्स कि आप लोगों को पूरा टाइम मिला है, यानी अगर सीनियर ट्रायल में आप लोग आओगे तो आप लोगों की एज होगी 24 से 23, 24, 22 ईयर्स। तो यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी टाइम मिला है इम्प्रूवमेंट के लिए, मेहनत के लिए, वर्कआउट्स के लिए, डाइट्स के लिए, ड्रिल्स वगैरह सारी चीज़ों के लिए। अगर यहाँ तक आप लोगों ने अपनी bowling speed इम्प्रूव ना की हो तो आगे आप लोगों के साथ बहुत ही कम चांसेस है, क्योंकि जैसा कि आप लोगों को पता है मेरे फ्रेंड्स कि एज अ बॉलर आप लोगों की करियर होती है 28, 29, 30 और ज़्यादा से ज़्यादा 32 तक। तो अगर यहाँ पे 22, 23, 24 तक भी आप लोगों ने अपनी स्पीड इम्प्रूव ना की हो तो सेलेक्टर को यही लगता है कि काफ़ी टाइम मिला है बच्चे को, काफ़ी टाइम मिला है प्लेयर को, लेकिन वो पोटेंशियल या वो चीज़ें नहीं है इसके अंदर कि इसकी स्पीड इम्प्रूव हो। तो senior trails में फिर मेरे फ्रेंड्स कम से कम आप लोगों को चाहिए 130 प्लस स्पीड। अगर 130 प्लस स्पीड आप लोगों के पास नहीं तो वेरिएशन और स्विंग वगैरह इन चीज़ों पे आ, आप लोगों की सिलेक्शन होगी, लेकिन यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट होता है फिर आप लोगों की bowling speed. तो मेरे फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो कि बॉलिंग ट्रायल्स के लिए कौन कौन से एज ग्रुप के बच्चों को कितना कितना पेस उसके पास होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी।